Asallam o alaikum friends, welcome to Food with Nimra channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ही मज़े में होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही इजी सी Chicken Shashlik Sticks की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही इजी और बहुत ही मज़ेदार सी Chicken Shashlik Sticks की रेसिपी अभी शेयर करती हूँ, लेकिन उससे पहले अगर चैनल पर आप लोग न्यू हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, उससे मेरी न्यू न्यू रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिल जाएंगी। और अभी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलें अपनी रेसिपी के ingredients को नोट डाउन करते हैं।
रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ चिकन, और चिकन की हम लोग मैरिनेशन करेंगे। चिकन मैंने बोनलेस लिया है, इस तरीके से क्यूब में कटा हुआ। आप लोग एक ब्रेस्ट या दो ब्रेस्ट का पीस ले लीजिए और उसको इस तरीके से क्यूब में कट कर लीजिए। बोटियाँ ना तो आपने बहुत ज़्यादा बड़ी रखनी है और ना ज़्यादा छोटी रखनी है। चिकन की मैरिनेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले टू टेबल स्पून दही ऐड करेंगे और दही आप लोगों का ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। फिर इसके बाद केचप ऐड करेंगे। केचप डालने से बहुत ही मज़ेदार से इसका टेस्ट आता है। तो आप लोगों ने वन tablespoon chilli garlic ketchup add करनी है। आप लोग चाहें तो टोमेटो केचप भी ऐड कर लीजिए, लेकिन चिली गार्लिक से बहुत ही मज़ेदार से इसका फ्लेवर आएगा। फिर इसके बाद आपने टू टेबल स्पून भर के टिक्का मसाला ऐड करना है और आप लोग कोई भी कंपनी और ब्रांड का ले सकते हैं, इजीली आपको मार्केट में मिल जाएगा। आपने टू टेबल स्पून वो ऐड करना है। और मैं अपनी बहुत सारी रेसिपीज़ में होममेड टिक्का मसाला की रेसिपीज़ दे चुकी हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन में उन सब रेसिपीज़ का लिंक मिल जाएगा। अगर आप लोग चाहें तो वो मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं। टाइम बचाने के लिए और बहुत ही इजी रेसिपी करने के लिए मैंने इधर बाज़ार का यूज़ किया है, आप लोग ईजिली घर का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें वन टेबल स्पून होममेड लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे, वन tablespoon soya sauce add करेंगे और वन टेबल स्पून विनेगर। विनेगर ना हो तो आप लोग एक लीमू का रस भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और फिर चिली सॉस ऐड करेंगे वन टेबल स्पून। इन तमाम चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ही मज़ेदार सा ये चिकन रेडी होता है और बहुत ही झटपट। आपने इसको अच्छे से मिक्स करना है और इसकी मैरिनेशन टाइमिंग तकरीबन आपने एक से दो घंटे के लिए फ्रीज़र में रखना है। और आप लोग चाहें तो ओवरनाइट के लिए भी इसको मसाले वगैरह मिक्स करके मैरिनेट कर सकते हैं, लेकिन आपने दो घंटे तो इसको लाजमी फ्रीज़र में रखना ही रखना है। इससे ये होगा कि बहुत ही मज़ेदार जो हमने मसाला रेडी करा है ना, वो बोटियों में रच बस जाएगा। तो आपने ज़रूर ना इसको मैरिनेशन दो घंटे की तो देनी ही है। दो घंटे बाद आप लोग ये देख सकते हैं हमारा जो चिकन है वो अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। अब हम इसकी सीखें को रेडी करते हैं। Chicken Shashlik Sticks में जो जो मैं वेजिटेबल्स यूज़ कर रही हूँ वो भी बता देती हूँ। एक अदर शिमला मिर्च ली थी, दरमियाने साइज़ की थी, उसके बीज वगैरह मैंने रिमूव कर दिए हैं और इस तरीके से इसको कट कर लिया है क्यूब में।
आप लोग चाहें तो एक से दो शिमला मिर्च भी कट कर लीजिए। और एक मेरे पास बड़े साइज़ का प्याज था और इसको भी मैंने इस तरीके से ही कट किया है जैसे शिमला मिर्च कट की है। प्याज आपने छोटा नहीं लेना। फिर इसके बाद एक ही मेरे पास टमाटर था और उसको भी मैंने कट कर लिया है क्यूब में। सारे बीज वगैरह आपने रिमूव कर देने हैं, सिर्फ आपने इनकी स्किन वगैरह ही यूज़ करनी है। तो अब अपनी स्टिक्स को भी रेडी करते हैं। और Chicken Shashlik Sticks के लिए मैंने यहाँ पे स्क्यूअर्स ली हैं और इजीली आपको ये मार्केट में मिल जाएंगी, सुपर मार्केट में भी मिल जाएंगी और इजीली आपको हर जगह से मिल जाएंगी। और ये तीन तरह की आती हैं, यानी कि छोटे साइज़ में होती हैं, दरमियाने और ना लंबे साइज़ में। तो मैंने यहाँ पे दरमियानी वाली ली हैं, आप लोग चाहें तो बड़ी और छोटी दोनों ही ले सकते हैं। सबसे पहले हम लोग एक स्क्यूअर के ऊपर इस तरीके से अनियन का रिंग लगाएंगे और फिर उसके बाद एक बोटी लेंगे और इसको इस तरीके से इंसर्ट कर देंगे। मसाला अच्छी तरीके से इसके ऊपर लगाइएगा। फिर इसके बाद एक शिमला मिर्च का पीस रखेंगे इसके ऊपर। और आप लोग चाहें तो बोटियों को एक दो भी लगा सकते हैं और तीन भी लगा सकते हैं, जितनी बड़ी आपकी स्टिक हो उतने ही आपने लगाना है। फिर दूसरी बोटी लगाने के बाद मैंने यहाँ पे एक प्याज रखा है और एक टमाटर। इसको मैं थोड़ा सा नीचे कर रही हूँ। एडजस्टमेंट आप लोग कर लीजिएगा, बहुत ही मज़ेदार बनती हैं। जब आप किसी की दावत वगैरह करें तो आप लोग ना इस रेसिपी को ज़रूर उस दावत में ऐड कीजिएगा, क्योंकि बहुत कम वक्त में बनती है और टेस्टी तो ये बनती ही बनती हैं। तो आप लोग ज़रूर इसको ना किसी दावत में, पार्टी वगैरह या हाई टी में, या आप लोग बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं इसको बना के। तो आप लोग ज़रूर इस तरह रेडी कर लीजिए। इस तरह से मैं सारी रेडी कर लेती हूँ। ये रेडी हो चुकी हैं। अब मैं इनको शैलो फ्राई कर लेती हूँ। इनको हम लोग डीप फ्राई नहीं करेंगे, इनको हम शैलो फ्राई करेंगे। तो एक फ्राई पैन के अंदर मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है हस्ब ज़रूरत और एक एक करके इन स्टिक्स को रख दिया है। मीडियम फ्लेम पे हम इनको कुक करेंगे और जब एक साइड इसकी थोड़ी सी कुक हो जाएगी तो हमने इसकी साइड चेंज कर देनी है। बहुत ही एहतियात से कीजिएगा, कहीं आपका हाथ वगैरह जल ना जाए। तो मैं इस तरीके से इसको तीन तीन मिनट बाद चेंज कर रही हूँ। मैंने दो तो ऐसे हाथ से कर ली थी, लेकिन फिर जो है ना वो थोड़ी नीचे थी। अब मैंने बोला मेरा हाथ ही जल जाएगा, तो फिर मैंने इस तरीके से चिमटे की मदद से इसको टर्न कर दिया है। और ये तकरीबन सात से आठ मिनट में रेडी हो जाती हैं। वैसे भी ये चिकन है, चिकन तो जल्दी ही कुक हो जाता है। बहुत ही मज़ेदार सी हमारी जो स्टिक्स रेडी हो चुकी हैं। मेरे मुंह में तो अभी भी पानी आ रहा है, इतनी टेस्टी और डिलीशियस बनी थी ना कि बस आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है और कमेंट्स में आके आपने ज़रूर बताना है। अब मैं आपको इसका थोड़ा सा ज़रा क्लोज़अप भी दिखा देती हूँ ताकि आपके मुंह में भी पानी आए और आप लोग इसको जल्दी से ट्राई करके मुझे लाजमी बताएं। या आप लोग देख लीजिए, इतनी कोई टेस्टी लग रही है ना कि बस इतने ज़बरदस्त इसका चिकन टेंडर हुआ हुआ सॉफ्ट है, बहुत ही मज़ेदार। तो आप ये देख लीजिए कितना करीब से मैंने इसको दिखा दिया है। और अब इसको ट्राई करते हैं इसकी वेजिटेबल्स के साथ। और आप लोगों को अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो आप लोगों ने जल्दी से लाइक करना है और न्यू है चैनल पे तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और चाहें तो आप लोग मुझे instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं Food with Nimra के नेम से। कोई रेसिपी सीखनी हो तो आप लोग मुझे कमेंट्स कीजिए और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाइए। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।